ये एक और मंत्री पर गाजगिरी है, दिल्ली सरकार के स्वास्त मंत्री सतेंद जैन पर हवाला कारोबार करने का आरोप लगा है आयकर विभाग ने सतेंद जैन को समन भेज कर 4 अक्टूबर तक पेश होने का आदेश दिया है IT के धारा 131 के तहट विभाग ने सतेंद जैन को समन भेजा है इस मामले पर सफाई देते हुए सतेंद जैन ने कहा है कि उन्होंने कुछ भी गलत नहीं किया है वह आयकर विभाग में जाकर जवाब देंगे साथी यह भी कहा है कि 1212 से पहले उन्होंने कई कमपनियों में निवेश किया था जिसके बाद से उनका उन कमपनियों से कोई लेना देना नहीं है यह एक जांच नहीं बलकि सिर्फ पूछ ताच है इतना ही नहीं मंत्री ने यह भी कहा है कि मुक्हि मंत्री केजरवाल अगले दो दिनों के दोराण विधान सभा में कई मामलों को लेकर बढ़ा खुलासा करने वाले हैं वही सतेंड्यान का बचाव करते हुए मुक्हि मंत्री अर्बिंद केजवाल ने ट्विट किया है आपको बता दें कि आयकर विभाग ने कहा है कि सतेंजैन की पिछले 4-5 साल की आयकर रिटर्ण से हवाला कारोबार करने का मामला सामने आया है सतेंजैन की चार कंपनियों पर आयकर विभाग की नजर है वहीं खबरों की माने तो मंत्री पर हवाला के 17 करोण रुपय का लेन देन करने का आरोप है स्वास्त मंत्री ने हवाला कारोबार पर खुद को बेकसूर बताया है लेकिन आए दिन आपके किसी न किसी मंत्री पर लगे आरोप आप सरकार की मुसीबतों को बढ़ा रहा है